Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए आज की एक खास अपडेट को लेके। तो आप जो हम बात करने वाले हैं वो है आपका HPU के रिगार्डिंग जो एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है B.Ed का। तो आपको पता है कि ये जल्द ही आपका होने वाला है सत्ताईस तारीख को। तो इसके लिए जो टोटल आवेदन आए हैं वो है इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस अभ्यर्थियों ने इसके लिए आवेदन किया है, जिनको जल्द ही आपके Admit Card जारी कर दिए जाएंगे, अभी नहीं किए गए हैं। ये आपकी आप देख सकते हैं B.Ed प्रवेश परीक्षा हिमाचल प्रदेश में 48 केंद्रों में बैठेंगे इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस विद्यार्थी। HPU की तैयारियां पूरी। तो HPU ने अपनी तैयारियां जो हैं वो पूरी कर दी हैं। आपके जो एग्ज़ाम सेंटर है 48 एग्ज़ाम सेंटर में आपका जो एग्ज़ाम है वो होने वाला है और ये एग्ज़ाम सेंटर की लिस्ट आपको HPU की ऑफिशियल वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगी। जैसे ही ये जारी की जाएगी वो भी हम आपके साथ ज़रूर साझा करेंगे। और आगे इसमें जो अपडेट आप देख सकते हैं, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षा शाखा ने B.Ed की सत्ताईस मई को होने वाली प्रवेश परीक्षा की तैयारियां पूरी कर ली है। यह परीक्षा निर्धारित की गई तिथि को सुबह 11 से दोपहर एक बजे तक होगी। विवि ने परीक्षा के लिए प्रदेश के 15 शहरों में बनाए गए 48 परीक्षा केंद्रों की सूची वेबसाइट के माध्यम से जारी कर दी गई है, लेकिन ये अभी अपलोड नहीं हुई है शायद। और कांगड़ा ज़िले में इसमें 10 परीक्षा केंद्र जो सबसे अधिक केंद्र केंद्र है वो बनाए गए हैं। शिमला में 9 बनाए गए हैं। और इसमें आप देख सकते हैं कि जारी की गई परीक्षा केंद्रों की सूची के अनुसार अंब में सबसे कम एक परीक्षा केंद्र बनाया गया है, बिलासपुर में दो है, चंबा में तीन है, धर्मशाला में पाँच है, हमीरपुर में छः, कांगड़ा में दो, कुल्लू में दो, मंडी में छः, सुंदरनगर में दो, नाहन में तीन, पालमपुर में ये आपके तीन है। शिमला के विवि परिसर के केंद्रों को मिलाकर ये आपके नौ इसमें केंद्र है और रामपुर भी इसमें केंद्र बनाया गया है। और इसमें आप देख सकते हैं कि केंद्रों को मिलाकर आठ और एक केंद्र रामपुर है इसमें, इस तरह से ये नौ है शिमला के। ऊना में दो जबकि अंब में एक परीक्षा केंद्र बनाया गया है। आगे इसमें देख सकते हैं आप प्रवेश परीक्षा के लिए इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस आवेदनकर्ताओं को केंद्र आवंटित कर दिए गए हैं। विवि जल्द ऑनलाइन परीक्षार्थियों के लिए ऑनलाइन Admit Card जारी कर देगा। विवि के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर जे एस नेगी ने बताया कि B.Ed की प्रवेश परीक्षा के लिए बनाए गए केंद्रों की सूची विवि की वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। B.Ed की इस प्रवेश परीक्षा के आधार पर ही वर्तमान में HPU के संबंध और नए सत्र में HPU और सरदार पटेल विवि जो मंडी में नया विश्वविद्यालय खुला है से संबंध होने जा रहे हैं। पचहत्तर सरकारी और निजी B.Ed कॉलेजों की अठहत्तर सौ सीटों के आवंटन की प्रक्रिया जो है पूरी की जाएगी। इसमें आपके अठहत्तर सौ सीटें हैं B.Ed की जो फिल होनी है, जिसके लिए इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। तो जो ये सेंटर की लिस्ट है वो आपको कल तक ऑफिशियल वेबसाइट में देखने को मिल जाएगी। अभी तो ये अपलोड नहीं हुई है, मैं चेक कर रहा था, तो आपको मिलती हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अभी अपलोड नहीं हुई है। तो आगे जैसे ही आपके Admit Card आते हैं उसे किस तरह से डाउनलोड करना है, कहाँ से वो डाउनलोड करने हैं, वो भी आपको अपडेट हम देंगे ज़रूर जैसे ही वो आपके रिलीज़ हो जाते हैं। तो ये आज की अपडेट थी। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। यहाँ पे आपको H P P S C, H P U की जितनी भी अपडेट्स होती है, लेटेस्ट लेटेस्ट अपडेट्स वो मिलती रहेगी। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।